नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। नई shikshakbharti का विज्ञापन जारी कराने की मांग को लेकर प्रदर्शन, संयुक्त युवा मोर्चा की ओर से धरना प्रदर्शन किया गया। चुनाव जैसे जैसे पास आ रहा है वैसे वैसे जो एक नई shikshakbharti या नई किसी भी प्रकार की भर्ती की जो गर्माहट है वो तेज़ है। इसके पीछे कुछ कारण ये हैं कि चुनाव के समय पे हमेशा भर्तियों का आपको जमावड़ा दिखता है और दूसरा, इस वक्त अगर धरना प्रदर्शन या मंत्री से या विधायक से या अधिकारियों से मिलकर अपनी बात रखकर कोई भर्ती को ले आया जाए तो वो भी थोड़ा आसान रहता है बाकी दिनों के सापेक्ष। तो देखते हैं पहले खबर क्या है, फिर से बात करेंगे। तो नई shikshakbharti का विज्ञापन जारी किए जाने की मांग को लेकर सोमवार को पत्थर गिरजाघर स्थित धरना स्थल पर अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना था कि प्राथमिक शिक्षक के एक दशमलव दो छः लाख पद रिक्त होने के बाद भी बेसिक विभाग की ओर से कोई भी रिक्त पदों का डाटा सरकार को मुहैया नहीं कराया जा रहा है। इसमें डीएलएड प्रशिक्षण पूर्ण किए आठ लाख से अधिक ज़्यादा प्रशिक्षित पाँच वर्षों से अधिक प्राथमिक shikshakbharti की राह देख रहे हैं। राज्यसभा में भी सदस्य द्वारा शिक्षकों के रिक्त पदों का उत्तर मांगा गया था। डीएलएड बीटीसी संयुक्त प्रशिक्षण मोर्चा के अध्यक्ष ने बताया कि प्रदेश सरकार उनहत्तर हज़ार shikshakbharti कट ऑफ प्रकरण पर इक्यावन हज़ार एक सौ बारह अगली shikshakbharti देने का हलफनामा लगाया था, लेकिन पाँच वर्ष के लंबे अंतराल के बाद भी बेसिक विभाग भर्ती नहीं कर रहा है। प्रदर्शन में कई आपके मित्र मौजूद रहे। अब ये जो बात आई है ये बिल्कुल सत्य है और इसको लेकर ज़रूर नेताओं तक, अधिकारियों तक बात पहुंचनी चाहिए कि नई shikshakbharti का करीब इंतज़ार पिछले पाँच साल से हो रहा है और नई भर्ती देखने को नहीं मिली है जो कि आनी चाहिए। तो इसको लेकर चाहे ट्विटर पर हो, चाहे अपने ज़िले के, अपने प्रदेश के किसी भी नेतागण, किसी भी मंत्री, विधायक, जिससे भी आपकी पहुंच हो उन तक अपनी बातों को पहुंचाइए, क्योंकि चुनाव के समय में ये चीज़ पूरी होने की ज़्यादा संभावना होती है। इस वक्त अगर आप धीमे पड़ गए तो फिर मान के चलिए कि अगले दो या तीन साल जब फिर यूपी में चुनाव होंगे तब जाके आपको कहीं कुछ देखने को मिलने वाला है। लेकिन एक खबर आपको और देखने के लिए मिलने वाली है जो इन सब चीज़ों को और ढकती है और बुरी खबर होती है एक तरीके से, या आपके जो सपने हैं एक सरकारी नौकरी के उसकी तरफ आपको दिखाता है रास्ता कि वहाँ पर कितना अभी कठिन रास्ता है नौकरी पाना। तो वो खबर भी जल्दी आपको देखने के लिए मिलेगी। तो फटाफट आप इस खबर को देखिए और अगली खबर का इंतज़ार कर लिए। लास्ट तक आपने वीडियो देखी उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।